दोस्तों, एक और बड़ी जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं इस चैनल के माध्यम से। दोस्तों, बहुत ही बड़ी जानकारी, अगर आप हरियाणा में एचसीएस या HSSC भर्तियों का इंतजार कर रहे हैं तो यहाँ पर सरकार ने अपनी कमर कस ली एक प्रकार से। जो आपके निकाय चुनाव हो गए हैं उनके बाद अब ये जो भर्ती प्रक्रियाएं हैं आपकी तेजी से आगे बढ़ाई जाएंगी। तो यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है भाई, ठीक है ना। तो भर्ती प्रक्रिया तेज करेंगे, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। और वो कौन कौन सी भर्तियाँ आपकी हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी कि HSSC की हम बात करें, और दूसरी आपकी यानी कि हरियाणा लोक सेवा आयोग यानी कि जैसे आपकी एचसीएस की भर्ती है, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि आपकी ये जो भर्ती प्रक्रिया है अब जबरदस्त तरीके से आगे बढ़ेंगी। और यहाँ पर सरकार का फोकस है कि हरियाणा सिविल सेवा के पचानवे पद भरे जाएंगे और जो लिखित परीक्षा वो भी आपकी समय पर होगी। अब यहाँ पर सरकार ने अपनी भर्ती प्रक्रियाओं को तेज कर दिया, चाहे वो सीईटी के तहत होगी, ग्रुप सी की या डी की भर्ती होगी या फिर एचसीएस की भर्ती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि अब आपके पास समय कम है, अच्छे लेवल के साथ तैयारी करें, कोई ना कोई जानकारी रोज निकलकर सामने आती है। दूसरा, जो ये सोच रहे हैं कि एग्जाम अभी नहीं होगा, तो मैं आपका डाउट क्लियर कर रहा हूं, समय पर ही एग्जाम होगा, एग्जाम की तैयारी करें। और ग्रुप डी भर्ती के बारे में हमने आपको इवनिंग में भी कल भी जानकारी दी थी कि लगभग 10 से 9 दिन के अंदर अंदर आपका पूर्ण रूप से डाटा आ जाएगा सरकार के पास में, वहां से क्लियर हो जाएगा कि ग्रुप डी के कितने पदों पर आपकी भर्ती होगी। तो दोस्तों कह सकते हैं कि हलचल तेज हुई है और अच्छी बात है उनके लिए जो एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, और जो पढ़ ही नहीं रहे तो उनके लिए तो कोई बड़ी बात नहीं है। और दोस्तों इस चैनल के माध्यम से हम आपके साथ समय समय पर कोई भी कैसी भी जानकारी वो शेयर करते हैं, चाहे जानकारी छोटी है, जानकारी बड़ी है, किसी भी भर्ती से संबंधित है, सारी जानकारी हम आपके साथ शेयर करते हैं। और दोस्तों बहुत ही अच्छी खबर है आपके लिए। दूसरा, कुछ युवा जो हरियाणा पुलिस भर्ती का वेटिंग का इंतजार कर रहे थे उनके लिए वेटिंग जल्दी आने के चांस है, क्योंकि लगभग 125-30 कैंडिडेट ऐसे हैं जो यानी कि वहां पर बायोमेट्रिक वगैरह जो आपकी हुई है फेस मैट्रिक वहां पर नहीं पहुंचे हैं। तो ये आपके लिए एक सुनहरा मौका है, वेटिंग जल्दी आ सकती है जो नई पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनके लिए भी एक अच्छी खबर है भाई, बहुत ही अच्छी खबर हम कह सकते हैं। और दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूँ, एग्जाम की तैयारी करें, हलचल तेज हो गई और चौबीस जुलाई को एक एग्जाम भी है बड़ी भर्ती का, इसके ऊपर भी जानकारी हमने आपको पहले दी है। और दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।